इसको किया हाता है कि को मॉ टर वाला सिस्टम कीया है जिसको हम इन्वली अंषे मूब करेंगे तो उसनों करेंगे तो में मेरी COP चाहि workforce मेरी चाहिना है ज़ेए थोड़ा से घृता है मेंटें इंडिया दो ठारिश है अच्छह लगता है हमारा यह ब्रिंजर वाला फ्राय है और यह है जो बीटर कोड करे लगा बजी है बहुत ही हल्दी वाला खना वना है अब यह अच्छे से चकपटा से खा लेता हूं पहले उसके बाद मैं आपके चीज़ें ऑन्बॉक्स करके दिखाता हूं कि हेलोदस्त जागत है आप सब ही का मेरा निए व्लोग में आज मैंने जैसे का आपको बोला था कि लास्ट व्लोग में आपको बताया था कि मेरे घर में एक रोल किया है मैंने बहुत ही आची चीज है Flipcat से order किया है और वो आज delivery हुआ है भी just recently तो इसलिए मैंने उसके ओपर एक unbusing video बनाने के लिए मैंने आपको बोला थे कि क्या है मैंने order किया है देखते हैं पहले हम open करके देखते हैं कि क्या है actually वो चीज और मैंने किस बज़े से order किया है और यह product actually worthy है की नहीं इतना price में यह actually जो की worth है की नहीं हमने order किया इसके value ठीक है की नहीं आप यह सब चीजे मेरे को comment पे last तक देखिए last में आप मेरे को comment करके बताईए और अगर आपको भी पसंद आए तो आप भी order कर सकते हैं मैं link description में डाल दूगा ठीक है आप लोग देख सकते हैं कि यह कितना बड़ा ऐसा parcel आया है आप लोग को लगते है क्या लगते है कि क्या होगा इसमें हम पहले इसका unpack करके देखते हैं अब देखते हैं इसके अंदर क्या है आपको क्या लगता है क्या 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 होगा क्या होगा क्योंकि यह ज़्यादा प्राइस का भी नहीं है लेकिन जितना प्राइस में दिया हूं पर बहुत और दी है मैं काफी दिलों से सोच रहा था एक चीज और रगेने के लिए मेड इन चाइना है देखके थोड़ा से गुस्सा आता है मेड इन इंडिया होता था और रहा अच्छा लगता है यह हम पहले से और आवला चीज को निकाल के दिखेंगे क्या है यह है अच्छली चार्कोल मिनी ग्रिल्ड चार्कोल मिनी बार्बीक्य एंज़ यूर लाइफ ब्लोग का हिसा है तो आज मैंने घर के एक निया चीज और रख किया था तो मैं आपको सोचा कि यह चीज भी आपको एक बार शेयर करना हूं आप लोग भी देख लीजिए आपको भी पॉसास वाल सकते है कि इसमें क्या है क्या नहीं यह है उसका है अच्छली दिया है और देखने जाएंगे तो यह बहुत ही अच्छा क्वालिटी कर लग रहा है जैसे कि एक मेटाल से बना हुआ है इसको कैसे हां इसका स्टांड दिया है इसको हम इससे स्टांड करके पोजिशन में रख सकते हैं उसके बाद हम इसके ओपर कुछ भी कूक कर सकते हैं जिक कोने के हमको पहले लिए लिखान ला चाहिए और यह पहले हमको तो फेले उपर वाला इससे अचल को सकते हैं इसकी आप चिकेन पनीर कुछ भी आपको ग्रिल करना है तो इसके ओपर रख देंगे तो आसरी से ग्रिल हो सकता है अच्छी काफी दिनों से मेरो को अच्छी बहुत सखीन है कि चिकन और मीट मुच लिखाने के और बाहर से कला के खा रहे है ना वांगलोर में अच्छी बहुत ही ज्यादा प्राइस में बो लोग देते हैं और एक दो पीस लेते हैं तो उसमें एक सेल साटिस्पेक्शन नहीं में ईसको हम खुद अगर इसको बनाके खाएंगे तो आदा किलो एक किलो का चिकन भी आप इजली बना सकते हैं गर में और इसका मजा ले सकते हैं कोई डायरेट लिया आटे में और ख॥ाय होगा और इसके ऊपर हम चाआप के सकाने ते होगा यह को आख लेगे और क्या दिया है इसके अंदर इसके अंदर और एक चीज दिया है एक बीबीक्यूब फ्यान दिया है यह अच्छे लिए सोटा वरा है इसको क्या हैता है कि जिसमें क्या होगा कि थोड़ा से धीमी धीमी आंच में वकर जड़ा होगा हमार चर्कुल फोड़ा से अच्छा आंच पकड़के अच्छा से जलेगा और जल्दी चिकन भी फक जाएगा चिकन या पनियर कुछ बना रहे होगे तो गुधा है ये इसका प्राइस जो है क्लिप रुपे हैं, अगर आप पाटी वोड़ेंट हैं, आपका अगर मूड करता है कि कुछ तंदोरी खाने के लिए, तो आप इसको यूज कर सकते हैं, मुझे तो और दी लगा कि कि बहुत काफी कुछ स्रामन दिया है इसके अंदर, तो अचलिस्ट बहुत कुछ पैसा भी सेव हो तो इस वज़े से मैंने सुचा कि आपको यह चीज भी एक पर थोड़ा से में अगर ब्लोग के जड़िये शेयर कर लूँगा, तो साइध हो सकता है, आपका भी कामा सकता है, तो लिक मेंने इसका आपको डेस्क्रिक्रिक्शन में डाल दूँगा, आप जाके चेक कर सकते है लुकाट में, और आपको यह मेरा आपका जो अन्बक्सिंग है, पहला अन्बक्सिंग है मेरा इस चैनल में आपको कैसा लगा, आप के पागर के कमेट में बताइए, अगर कहीं पर कुछ गलती रहे गया वगार तो कमेट में बोलिए, मैं जरूर सदाल लोगा, और मेरा ब् यह मुद्रेते हैं आपको नश ब्लग में, जाएंगे